वेल्कम तो दीखमाला इंड़िटेज्मेंट फ़र्फेंड शेहनाजगिल का प्रोमो सामने आया प्रोमो सामने आते ही शेहनाजगिल चा गई चाना तो बनता था क्योंकि वह शेहनाजगिल जो स्टेज पर पहुंचे थी कितना कुछ बिप वॉस के मेकल्स ने करने की कि सुगें समेध मेंन तो बहुंचे कि लिए अखिवाधोर का औरे अच्री एंडवी ओघर तो नमेंगरें सब्सक्राइब आपे मुष्या डाट है खनी और मुध तो कि आपको आज़े यह हम केयाया ध्यार था का कुछ सुनी तो सुनी हम आपको सुनवाते हैं यह रेखिय तो देखा आपने शेहराज के हर गर की जान है उन्हें हर एज ग्रूप के लोग पसंद करते हैं चाहे वो पच्चे हो चाहे वो टीनेजर हो चाहे वो यंग एज के लोग हो या फिर चाहे वो बुजर्ग ही क्यों नहों क्यों ना बिलॉंग करते हों लेकि शेहराज ग्रूप को हर एक एज ग्रूप का इंसान पसंद करता है चाहता है अपने परिवार की बेटी की तरह आपने सुना अभी अभी इन्होंने क्या कहा लव यू मैं बच्चा आ गया मेरी बेटी आ गई सुना आपने जब की हाला की य बहुत बड़ी बात है और लोग आपके लिए आपके फैंस हों यह बहुत जनरली देखा जाता है लेकिन लोग आपके दीवाने हों लोग आपको घर के सदस्य की तरह मानते हों यह बहुत रियर देखा जाता है यह तो लोग सलमान आमीर शारुक सब के दीवाने हैं लेकिन कितने लोग उनको उनको उनमें से घर का बेटा मानते हैं, घर का सदस्य मानते हैं लेकिन शेहनाज गिल के केस में ऐसा है कि फैंस उनके दिवाने ही नहीं है, उन्हें पसंद ही नहीं करते बलके उन्हें घर की बेटी की तरह मानते हैं, अपनी बच्ची की तरह मानते हैं, कोई बड़े हैं, वो अपनी पोती की तरह मानते हैं, ऐसे मेसेज़ेस हम खुद इंस्टा पर रिसीव करते हैं शेहनाज गिल के लिए, जो कि उन्हें इतना प्यार करते हैं, देश-विदेश से जुड़े हुए हैं शेहना ऊसको बहुत चाहते हैं बहुत सराते हैं और ये कुछ भी नहीं कुछंट भी नहीं सिर्फ झेरफ शेहना के दिल की क sentiment क्यों हिसी और में नहीं है। sowie कितना कोशिश कर लें बिग बॉस में धेरों लोग आये शेहनास को गोल कर पी कर एकदम कि हम भी शेहनास गिल की तरह बरताव करें और शेहनास गिल बन जाएं बिहें बरताव करने से शेहनास गिल नहीं बनते हैं जब तक आप मुझ से बोलना और दिल से बोलना और आपके दिल में कुपसूरती होना तो अलग-अलग चीज़ है और शेहनाज गिल जब वो सब करती है तो वो दिखाई देता है उनके expressions में उनकी बातों में वो भूलापन उनके चेहरे पे वो मासूमियत तो यह सारा जो कॉम्बिनेशन है यह सारी जो बैस चीज़ों का वो सरफ शेहनाज गिल में है और वही फैंस को उनका दीवाना मनाता है आपको क्या लगता है आप कितना सहमत है हमारे शब्दों से कॉमेंट करके बताएए वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे आन